हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ स्वाद और सेहत से भरपूर बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट Makhana Kheer की रेसिपी। और ये खीर खाने में जितनी टेस्टी है, बनाने में उतनी ही आसान भी। आप इसे बनाकर व्रत में फरियाली आटे की पूरी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी लगती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। मखाने की खीर बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है एक कप makhana, जो वज़न में 60 ग्राम के बराबर है। अब गैस पर रखेंगे एक कढ़ाई और इसमें डाल देंगे एक चम्मच घी। घी को पहले गरम कर लेंगे और यहाँ पर घी जो है गरम हो गया है, तो इसमें हम डाल देंगे सारे मखाने। अब हमें इन मखानों को अच्छे से सेकना है, तो गैस की फ्लेम को मीडियम पर रखेंगे और इन्हें लगातार हिलाते हुए क्रिस्पी होने तक सेकेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ एक बात का ध्यान रखिएगा, मखाने बहुत जल्दी जलने लगते हैं, तो फ्लेम को हाई मत करिएगा और इन्हें लगातार हिलाकर उलटते पलटते हुए इनका कलर चेंज किए बिना अच्छा कुरकुरा सेक लेंगे। और लीजिए फ्रेंड्स, लगातार दो मिनट तक सेकने के बाद मखाने अच्छे से भुन गए हैं। इनके अंदर की नमी चली गई है और बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है घी में भुनने से। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इन्हें एक प्लेट में ठंडा होने के लिए निकाल लेंगे और बाद में इन्हें हम क्रश करेंगे। अब गैस को फिर से ऑन करेंगे और कढ़ाई में डाल देंगे एक लीटर फुल क्रीम दूध। जितना गाढ़ा दूध लेंगे आपकी खीर उतनी ही टेस्टी बनेगी। हाई फ्लेम पर पहले हम दूध को अच्छे से बॉईल करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि दूध में उबाल आ गया है, तो अब हम गैस की फ्लेम को स्लो कर देंगे और दूध को गाढ़ा होने देंगे। इसी स्टेज पर हम इसमें डाल देंगे 15 से 20 केसर के धागे। केसर डालने से दूध का रंग हल्का पीला हो जाएगा और हमारी खीर देखने में सुंदर और स्वादिष्ट बनकर तैयार होगी। और अब इधर हमारे मखाने भी अच्छे से ठंडे हो गए हैं और देखिए ये इस तरह से हाथों से ही बड़ी आसानी से टूट रहे हैं। आप चाहे तो इन्हें एक प्लास्टिक बैग में भरकर बेलन या कड़छी से ऊपर से कूटकर भी क्रश कर सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स प्लीज़ मिक्सर में मत इन्हें ग्राइंड कीजिएगा, क्योंकि उसमें कुछ मखाने बहुत ही महीन पीस जाते हैं और खीर का टेक्सचर उतना अच्छा नहीं आता है। और इनमें से कुछ साबुत मखाने हम खीर की गार्निशिंग के लिए निकाल लेंगे। और देखिए आप इस तरह से चार से पाँच मखाने इकट्ठे एक साथ हाथ में लेकर भी क्रश कर सकते हैं। और देखिए इस तरह से मखानों को हमने क्रश करके खीर के लिए तैयार कर लिया है। और इधर दूध में भी अच्छा उबाल आ रहा है और अब मलाई जमने लगी है, तो इसे हम दूध में मिला लेंगे और स्पैचुला को कढ़ाई की तली से लगाकर दूध को हिलाते हुए गाढ़ा करेंगे ताकि दूध तली में जले ना।
साइड में लगी मलाई को स्पेचुला से निकालते जाएँगे और दूध में मिला लेंगे। और देखिए दूध गाढ़ा हो गया है, तो अब हम इसमें डाल देंगे हमारे क्रश किए हुए रोस्टेड मखाने। मखानों को हिलाते हुए दूध में अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ dry fruits. मैंने यहाँ 8 से 10 बादाम को काट करके लिया है और 8 से 10 दाने चारोली भी ली हैं। 1 चम्मच के बराबर पिस्ता कतरन डाल रहे हैं और अच्छे फ्लेवर और खुशबू के लिए 2 हरी इलायची का पाउडर डाल देंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके 2 मिनट के लिए मखानों को और पकाएंगे, जिससे कि ये दूध में गलकर नरम हो जाए। अब आप देख सकते हैं कि मखाने दूध में अच्छे से फूल गए हैं। तो अब हम खीर को मीठा करने के लिए इसमें डालेंगे चीनी। तो खीर की इतनी क्वांटिटी के लिए 5 चम्मच चीनी ठीक रहेगी। आप चाहे तो चीनी की क्वांटिटी अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। खीर बनाते समय एक बात का ज़रूर से ध्यान रखिएगा कि जब भी आप खीर बनाएं किसी भी प्रकार की, चाहे चावल की, साबूदाने की या मखाने की, चीनी को बिल्कुल लास्ट में डालिएगा। इससे खीर अच्छे से पकती भी है और साथ में दूध के फटने का चांस भी नहीं रहता है। चीनी डालने के बाद खीर थोड़ी पतली हो जाती है, तो इसे मैंने 2 से 3 मिनट के लिए और पका लिया है और बहुत ही बढ़िया कंसिस्टेंसी इसकी आ गई है। ठंडा होने पर ये थोड़ी और गाढ़ी होगी, तो गैस को अब हम बंद कर देंगे और खीर को एक सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। थोड़े से बादाम और पिस्ता कतरन से गार्निश कर लेंगे और जो भुने हुए मखाने हमने बचा करके रखे थे ना, उन्हें भी इस तरह से सजा लेंगे, जिससे कि देखने पर पता चले कि यह मखाने से बनी स्वादिष्ट खीर है। मखाने हमारी हेल्थ के लिए, बोन्स के लिए कितने अच्छे होते हैं ये सबको पता है। तो ये हमारी दानेदार लच्छेदार रबड़ी जैसी Makhana Kheer बनकर तैयार है। इसे बनाकर खुद भी खाइए और अपनी फैमिली को खिलाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much for watching.